नमस्कार दोस्तों, Gharelu Khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट में जय लक्ष्मी माता जरूर लिखें। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बताएंगे कि धनतेरस वर्ष 2019 में पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है, किस मुहूर्त में आप पूजा करेंगे ताकि आपको फल की प्राप्ति होगी, आपकी पूजा फलदायी होगी। साथ ही साथ मैं धनतेरस पे खरीदारी का शुभ मुहूर्त भी बताऊंगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर करें। वर्ष 2019 में जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि 25 अक्टूबर को धनतेरस का त्यौहार मनाया जाएगा। दिवाली से पहले धनतेरस पर अक्सर नई चीज़ों को खरीदने का चलन है। वैसे तो इस दिन सोना और चांदी खरीदना शुभ माना जाता है, लेकिन कुछ ऐसी भी चीज़ें हैं जिसे कि धनतेरस के दिन भूल कर भी नहीं खरीदना चाहिए। इसमें से होता है कि लोहे के सामान आपको नहीं खरीदना है, एल्युमिनियम के सामान नहीं खरीदना है और साथ ही साथ कांच से बनी हुई वस्तुएं भी आपको धनतेरस के दिन खरीद के नहीं लानी है। और इसके साथ साथ ही धनतेरस पर तेल या चिकनाई जैसी कोई भी चीज़ जैसे घी, रिफाइंड आदि धनतेरस पर नहीं लाना है आपको। धनतेरस का मतलब ही होता है धन में तेरह गुना वृद्धि। यही वजह है कि इस दिन को खरीदारी वाला दिन कहा जाता है। इस दिन माँ लक्ष्मी और भगवान कुबेर की पूजा भी होती है। पौराणिक मान्यता के अनुसार समुद्र मंथन के दौरान धनतेरस के दिन ही भगवान धन्वंतरी अपने अमृत कलश और आयुर्वेद के साथ संसार में प्रकट हुए थे। आयुर्वेद को संसार में लाने के कारण इन्हें भगवान धन्वंतरी कहा गया और औषधि का जनक माना गया। मान्यता है कि भगवान कुबेर लक्ष्मी जी के खजांची हैं। मान्यता है कि धनतेरस के दिन जिस वस्तु की खरीदारी की जाए उसमें तेरह गुना वृद्धि होती है। तो दोस्तों सबसे पहले जान लेते हैं कि धनतेरस पर खरीदारी करने का शुभ मुहूर्त क्या है। तो धनतेरस के दिन सूर्योदय से लेकर सुबह दस बज के चालीस मिनट तक, दोपहर में बारह बजकर पाँच मिनट से दोपहर दो बज के तिरपन मिनट तक, शाम चार बज के सत्रह मिनट से शाम पाँच बज के बयालीस मिनट तक, रात नौ बजे से रात दस बज के तीस मिनट तक आप धनतेरस की खरीदारी कर सकते हैं। दोस्तों इस दिन धनतेरस पर सोना खरीदने का शुभ मुहूर्त छः बज के तैंतालीस मिनट से सात बज के आठ मिनट तक संध्या काल में है। अगर इस मुहूर्त में आप सोना खरीदते हैं तो आपको बेहद शुभ माना जाएगा। अब जान लेते हैं कि धनतेरस में पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है। जी हाँ दोस्तों, धनतेरस में पूजा का शुभ मुहूर्त शाम सात बजे से आप आठ बज के पंद्रह मिनट तक भगवान कुबेर और माँ लक्ष्मी की पूजा कर सकते हैं। इस वक्त अगर आप धनतेरस की पूजा करते हैं तो परिणाम फलदायी होगा।
याद रखें कि आपको धनतेरस के दिन झाड़ू अवश्य खरीद के लाना है और साथ ही साथ आप धनिया का बीज भी इस दिन ज़रूर खरीद के लाएं। ये दो चीज़ें बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी रहता है धनतेरस के दिन खरीदारी करने का। तो दोस्तों, आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आज की वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.